हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ fertilizer. जनरली हम तीन ग्रुप में अपने fertilizer को डिवाइड करते हैं। फर्स्ट है हमारा स्टेट fertilizer, दूसरा हमारा कॉम्प्लेक्स fertilizer एंड थर्ड है हमारा मिक्स fertilizer. अब स्टेट fertilizer किसे करेंगे, किसे कहेंगे? ऐसा उर्वरक, ऐसा fertilizer जो सिर्फ एक प्राइमरी न्यूट्रिएंट की सप्लाई करता हो। प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स क्या होता है अभी? अब ये प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स क्या होता है? ऐसा न्यूट्रिएंट जिसकी रिक्वायरमेंट एक पौधे को 100 ppm से अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। कितने? 100 ppm से अधिक मात्रा में आवश्यकता होगी, हम उसे प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स कहेंगे तथा उसकी पौधे को आवश्यकता अधिक मात्रा में होगी, हम उसे प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स कहेंगे। ठीक है, तो स्टेट fertilizer में हम उसे स्टेट fertilizer कहेंगे जिसमें एक प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स पाया जाता हो। ठीक है, तो एग्जाम्पल है आपका यूरिया। यूरिया में एक नाइट्रोजन का fertilizer पाया जाता है 46%। ठीक है, 46% पाई जाती है यूरिया में नाइट्रोजन। तो ये हमारा स्टेट fertilizer है। ऐसे ही एग्जाम्पल है हमारा अमोनियम सल्फेट, देन सेकंड है हमारा पोटेशियम क्लोराइड एंड है पोटेशियम सल्फेट। नेक्स्ट है हमारा कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर्स। कॉम्प्लेक्स fertilizer ऐसा fertilizer जो हमें दो और तीन प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई करता हो, और जनरली दो हमारे प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स तो उसमें पाए जाएँगे उसके केमिकल कॉम्बिनेशन में। अच्छा, तो दो कैसे पाए जाएँगे भाई? एग्जाम्पल है आपका डीएपी, इसके डाई अमोनियम फास्फेट, यहाँ लिखा हुआ है डीएपी। डीएपी में कितने परसेंट नाइट्रोजन पाई जाती है आपकी? 80% नाइट्रोजन पाई जाती है और आपकी 46% फास्फोरस पाई जाती है। तो ये हो गया आपका कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर्स। नेक्स्ट है आपका मिक्स fertilizer. मिक्स fertilizer ऐसा fertilizer जिसमें उसकी फिजिकल मिक्सचर होंगे state fertilizers, they content two और थ्री प्राइमरी प्लांट न्यूट्रिएंट्स, जिसमें दो या फिर दो से अधिक उसमें प्राइमरी न्यूट्रिएंट मिक्स होंगे। फिर आप कहोगे इसमें कॉम्प्लेक्स में और मिक्स fertilizer में अंतर क्या हो गया? ठीक है, अंतर क्या हो गया? सुनो, यहाँ मिक्स fertilizer के क्या लिखा हुआ है? Mix fertilizer are physical mixture of state fertilizer, they contains two और three primary plant nutrients made by the thoroughly mixing the ingredients. ठीक है, आइदर द मशीनरी और मैनुअली, ये मिक्सिंग होकर के बनते हैं। और जबकि कॉम्प्लेक्स fertilizer जो होंगे वो केमिकल कॉम्बिनेशन के रूप में बनेंगे। एक छोटी सी बात है, आप यहाँ से जरूर ध्यान में रखना। कॉम्प्लेक्स fertilizer में भी दो या दो से अधिक में प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स पाए जा रहे हैं आपके, और मिक्स fertilizer में भी आपके दो या दो से अधिक प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स पाए जा रहे हैं। आप डिफरेंट कैसे करोगे? सिंपल सा डिफरेंट है।
कॉम्प्लेक्स fertilizer जो होगा उसमें आपके जो दो या दो से अधिक जो प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स हैं वो हैं आपके केमिकल कॉम्बिनेशन के थ्रू आएँगे। किसके थ्रू? केमिकल कॉम्बिनेशन के थ्रू। और जबकि मिक्स fertilizer में आपके वो आएँगे मिक्सिंग इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट और जबकि मशीनली और मैनुअली, ठीक है, किसी यांत्रिकी के द्वारा होंगे या फिर मिक्स किए होंगे फिजिकल बेसिस में या फिर मैनुअली वो बनाए गए होंगे, ठीक है। यहाँ केमिकल बेसिस से बनकर तैयार हुए हैं, ये मिक्स से बन, मिक्स होकर आए हैं फिजिकली यांत्रिकी के द्वारा, ठीक है। यही अंतर है, जबकि दोनों में ही प्राइमरी न्यूट्रिएंट दो या दो से अधिक मात्रा में पाई जाती है। I hope यहाँ से आपको ये डाउट क्लियर हो गया होगा कॉम्प्लेक्स और मिक्स फर्टिलाइजर्स क्या है। एक आता है कंप्लीट fertilizer, एक टर्म है कंप्लीट। एज you know this, यहाँ से आपको पता लग रहा है कंप्लीट क्या है। कंप्लीट आपको पता लग रहा है, कंप्लीट शब्द आ रहा है यानी कि पूर्ण, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटास तीनों ही तत्व पाए जाते हों, हम उसे कहेंगे कंप्लीट fertilizer. कंप्लीट fertilizer किसको कहेंगे? जिसमें तीनों ही तत्व अपनी मात्रा में पाए जाते हों। अच्छा, ऐसा कोई एग्जाम्पल बताइए जिसमें तीनों तत्व पाए जाते हों। अच्छा, तीनों तत्व पाए जाते हों, जी बिल्कुल, एस एस पी आप ले लीजिए। क्या एग्जाम्पल है आपका? S S P, single super phosphate. क्या क्या पाया जाता है सिंगल सुपर फास्फेट में? सल्फर पाई जाती है आपकी, फास्फोरस पाई जाती है और आपकी कैल्शियम पाई जाती है। ये था आपका based on the classifications state fertilizer, complex fertilizer and mix fertilizers. Next है हमारा अपने based on the classification of physical form. Physical form पर यानी कि solid, solid fertilizer and liquid fertilizer. ये सॉलिड fertilizer क्या होंगे? ऐसे fertilizer जो हमारे सॉलिड फॉर्म में पाई जाती हो या फिर क्रिस्टल फॉर्म में पाई जाती हो या फिर ग्रेनुअल्स यानी कि दानेदार, दाने की अवस्था में पाए जाते हो या फिर सुपर ग्रेनुल्स के रूप में पाए जाते हो, हम उन्हें कहेंगे सॉलिड फर्टिलाइजर्स। एग्जाम्पल है आपका पाउडर के रूप में भी हो सकती है, जैसे कि आपकी सिंगल सुपर फास्फेट, अभी मैंने आपको बताया था एसएसपी। अच्छा, एसएसपी के मैंने अभी आपको तीन इंग्रेडिएंट बताए जो इसमें पाए जाते हैं। एसएसपी में क्या पाए जाते हैं? तीन इंग्रेडिएंट। मैंने अभी कहा था बारह परसेंट पाई जाती है इसमें सल्फर। अच्छा, और क्या पाया जाता है इसमें? इक्कीस परसेंट पाया जाता है इसमें कैल्शियम। और, और क्या पाया जाता है इसमें आपका फास्फोरस, इसमें पाया जाता है आपका फास्फोरस पाया जाता है। कितने परसेंट पाया जाता है आपका फास्फोरस? सोलह परसेंट। कितने परसेंट? सोलह परसेंट। अब आप इसे याद कैसे रखोगे, इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, इसको याद रखने की ट्रिक बताता हूँ। सुनो, एस पी यहाँ साइड लास्ट में लिखा हुआ है ना, एस पी, सुन लीजिए। एस पी की जो वाइफ है, जो बीबी है, वो सोलह श्रृंगार करती है। कितने? सोलह श्रृंगार करती है। तो एस पी लास्ट में पी आया है तो पी के सामने लिख दोगे आप सोलह, ये फास्फोरस कितने परसेंट हो गया? सोलह परसेंट, ठीक है। और सल्फर का कितने परसेंट पाया जाता है? बारह परसेंट। बारह परसेंट क्या पाया जाता है इसमें? सल्फर। Then sulphur का उल्टा करके लिखिए, जस्ट रिवर्स कर दीजिए, वन का टू है, अब पहले आप टू लिख दीजिए, उसके बाद में वन लिख दीजिए, ये हो गया आपका कैल्शियम। सल्फर का जस्ट उल्टा आपका लिख दीजिए, आप हो जाएगा आपका कैल्शियम, यानी one two sulphur, two one calcium, ये हो गया। यानी कि एसपी की बीबी सोलह श्रृंगार करती है, बारह परसेंट सल्फर है और सल्फर का जस्ट उल्टा कर दीजिए, टू वन कर दीजिए, ये कैल्शियम हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से आप सल्फर की ट्रिक के साथ में तीनों इंग्रेडिएंट के नाम याद कर सकती हो। ये हमारा सॉलिड फॉर्म में सॉलिड fertilizer है और तथा कंप्लीट fertilizer की श्रेणी में आता है। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट है हमारा प्रिल्स, यानी कि urea, di ammonium phosphate, super phosphate, ये इसके एग्जांपल हैं। ग्रेनुल्स के रूप में हॉलैंड ग्रेनुल्स है, सुपर ग्रेनुल्स है या फिर ब्रिक्वेट्स हैं। अच्छा, अब लिक्विड fertilizer की बात करेंगे हम। लिक्विड fertilizer जो लिक्विड फॉर्म में पाई जाती हो, लिखा हुआ है यहाँ liquid form fertilizer are applied with the irrigation water और फॉर डायरेक्ट एप्लीकेशंस। जो हम लिक्विड fertilizer हैं हम उनको डायरेक्ट भी अपने खेत में अप्लाई कर सकते हैं और, और सिंचाई के पानी के साथ में भी कर सकते हैं। जब हम अपने उर्वरकों को सिंचाई के पानी के साथ में यानी इरिगेशन के साथ में देते हैं तो हम उस क्रिया को कहते हैं फर्टिगेशन। क्या कहते हैं? फर्टिगेशन। जब हम फर्टिलाइजर्स को इरिगेशन के साथ में देते हैं हम उसे कहेंगे फर्टिगेशन। अच्छा, तो क्या हम ठोस जो सॉलिड fertilizer है क्या उनको नहीं दे सकते? जी बिल्कुल दे सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे वो सॉलिड fertilizer वाटर में सॉल्यूबल हो पूरी तरह से। तो उसका एग्जाम्पल कैसा है? जो सॉलिड fertilizer हो और जो पानी में पूरी तरह से घुलनशील हो, उसका एग्जाम्पल है आपका एस एस पी, जो मैंने अभी आपको बताया था, single super phosphate S S P. ठीक है, ये पानी में पूरी तरह से घुले, घुले, घुलित अवस्था में रहता है। हम इसे, ऐसे तो आपका यूरिया भी है, ठीक है, हम इसे क्या कहते हैं, फास्फोरस का fertilizer है, इसलिए इसको ज़्यादा हम प्रेफर करते हैं लिखना एस एस पी। तो हम इसे फर्टिगेशन के रूप में भी दे सकते हैं और ये सॉलिड fertilizer भी है। Then हम बात करेंगे लिक्विड फर्टिलाइजर्स की। लिक्विड फर्टिलाइजर्स, वे फर्टिलाइजर्स जो क्या कहते हैं आपके आप फर्टिगेशन के रूप में आप दे दीजिए। इसको हमने दो भागों में डिवाइड किया हुआ है। फर्स्ट है आपका क्लियर लिक्विड फर्टिलाइजर्स। कौन सा? Clear liquid fertilizer. The fertilizer are completely dissolve in water. ऐसा उर्वरक जो पूरी तरह से आपके पानी में घुलनशील हो कंप्लीटली। Then second है हमारा सस्पेंशन लिक्विड फर्टिलाइजर्स। ऐसा fertilizer जो सस्पेंस के रूप में रहता हो। कैसे? सस्पेंस के रूप में। आई आई क्लियर कर देता हूँ मैं आप लोगों के लिए कि ऐसा fertilizer जो पूरी तरह से कंप्लीट, पूरी तरह से पानी में घुल जाए, उसको कहेंगे हम अपना लिक्विड फॉर्म में जो रहता है हमारा, हमारा जो क्लियर लिक्विड fertilizer जो अच्छी तरह से घुल जाएगा। अच्छा, और जो हमारे सस्पेंस के रूप में रहेगा वो कुछ ग्रेनुल्स रहेंगी उसकी, यानी कि बूंद बूंद सी रहेंगी, इस तरह से घुलेगा, पूरी तरह से डिसॉल्व नहीं होगा, बूंद बूंद के रूप में रहेगा, हम उसे कहेंगे अपना लिक्विड फर्टिलाइजर्स। नेक्स्ट हम बात करेंगे अपना classification of the nutrient nature of the fertilizers. Nature of the fertilizer दो प्रकार की नेचर होती है, प्रकृति होती है, acid forming fertilizer and alkali forming fertilizer और बेसिक फर्टिलाइजर्स।
अच्छा, आप बताओगे एसिड फॉर्मिंग कैसे रहेगा? एसिड कब रहेगा? जब जिसका पीएच मान सात से नीचे रहेगा, और एल्कली और बेसिक कब रहेगा? जब उसका पीएच मान सात से ऊपर रहेगा। वेरी गुड। तो acid forming fertilizer, fertilizer which leave an acid residue in the soil, ऐसा उर्वरक जिसके प्रयोग करने से भूमि में वह अपना एसिड जो तत्व है, एसिड जो रेसिड्यू पदार्थ है अपना भूमि में छोड़ दे, भूमि में छोड़ दे, उसको हम कहेंगे acid forming fertilizer. Applying acid forming fertilizer to alkaline soil, हम एल्कलाइन सॉइल का पीएच मान उदासीन करने के लिए, न्यूट्रल करने के लिए हम उसमें एसिड fertilizer डालते हैं। बिल्कुल सच बात है भाई, हमारा पीएच मान सात से ऊपर है तो हम उसमें ऐसा fertilizer डालेंगे जिसका पीएच मान सात से नीचे हो, यानी कि एसिड हो, तो वो उसके पीएच मान को घटा करके उदासीन यानी कि न्यूट्रल यानी कि सात तक ले आएगा। नेक्स्ट है हमारा the amount of a calcium carbonate required to the neutralize the acid residue is called its acid equivalent. आपको एसिड इक्विवेलेंट ध्यान रखना चाहिए, मैंने आपको पिछली क्लास लेक्चर में ही बताया था एसिड इक्विवेलेंट आप किसे कहोगे, एसिड इक्विवेलेंट आप किसे कहोगे? The amount of calcium carbonate C A C O three, C A C O three यानी amount of calcium carbonate required to neutralize the acid residues, यानी कि आपकी जो अम्लीय भूमि के जो रेसिड्यू उसमें पड़े हुए हैं उसको उदासीन करने के लिए जितने भी कैल्शियम कार्बोनेट की आपको आवश्यकता पड़ेगी हम उसे कहेंगे एसिड इक्विवेलेंट। ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है आपका एल्कली और basic fertilizer. Whose fertilizers, which fertilizer leave an alkali residue in the soil, which fertilizers leave an alkali residue in the soil, they call it acid alkali fertilizers और बेसिक fertilizers. एग्जाम्पल है आपका बेसिक fertilizer का, किसमें बेसिसिटी जब अधिक होती है आपके कैल्शियम साइनामाइड, कैल्शियम साइनामाइड कितनी होती है? 63%। मैं अभी आपको एग्जाम्पल लिख जाऊंगा। Apply acid forming fertilizer to alkaline soil. अब भाई एल्कलाइन सॉइल में हम, हम एसिड फॉर्मिंग fertilizer होंगे, हम उसे एल्कलाइन सॉइल में अप्लाई करेंगे। हम मैंने अभी आपको बताया था जो भी हमारे सॉइल क्या कि में एल्कलाइन होगी हम उसमें यूज करेंगे एसिड fertilizer, और जो एसिड सॉइल होगी हम उसका पीएच मान ऊपर लाने के लिए उसमें करेंगे एल्कली fertilizer का यूज करेंगे। अब, अब मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ एसिड फॉर्मिंग फर्टिलाइजर्स का। एसिड फॉर्मिंग fertilizer सबसे अधिक इक्विवेलेंट एसिडिटी किस fertilizer की होती है, वो है आपका एनहाइड्रस अमोनिया। क्या नाम है आपका? Anhydrous ammonia. कितने परसेंट तक इसमें नाइट्रोजन पाई जाती है आपके? इक्यासी परसेंट तक इसमें नाइट्रोजन पाई जाती है। किसी किसी बुक में बयासी कहीं तिरासी तक लिखा हुआ है, तो आप कंफ्यूज मत होना। एनहाइड्रस अमोनिया में सबसे अधिक इक्विवेलेंट बेसिसिटी होती है। कितनी होती है इक्विवेलेंट एसिडिटी?
इसकी एसिडिटी one four eight, one forty eight होती है, जिनकी 148 इक्विवेलेंट एसिडिटी होती है हमारे एनहाइड्रस अमोनिया की, तथा जिसमें नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है इक्यासी परसेंट। अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि ऐसा कोई नाइट्रोजन का fertilizer बताइए जिसमें अधिक मात्रा में नाइट्रोजन पाई जाती हो, तो ये है आपका एनहाइड्रस अमोनिया, और ये लिक्विड फॉर्म में मिलता है। कैसे फॉर्म में मिलता है? द्रव्य रूप में मिलता है। अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं बेसिसिटी वाला एग्जाम्पल, कि ऐसा fertilizer बताइए जिसकी अधिक मात्रा में इक्विवेलेंट बेसिसिटी यानी कि एल्कलिटी पाई जाती है, वो कौन सा fertilizer आपका? कैल्शियम साइनामाइड। कौन सा fertilizer आपका? Calcium cyanamide. कितने परसेंट तक इसकी इक्विवेलेंट बेसिसिटी होती है? 63। कितनी? 63। नेक्स्ट अब मैं आपको स्लाइड सेंड करने जा रहा हूँ based on the concentrator of the plant primary plant nutrients. ठीक है, क्लासिफिकेशन करने जा रहे हैं हम नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड में। Classification based on the concentration of the primary plant nutrients NPK in fertilizers. तो पहला है हमारा लो एनालिसिस फर्टिलाइजर्स, नेक्स्ट है हमारा high analysis fertilizers. Low analysis fertilizer किसे कहेंगे? Whose fertilizers, which fertilizers contain less than 25% of primary nutrients. ऐसा उर्वरक जो आपके जो प्राइमरी न्यूट्रिएंट 25% से उसमें कम मात्रा में पाए जाते हो। प्राइमरी न्यूट्रिएंट आप किसे कहते हो? आप जानते हो एनपीके, नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटास, ये आपकी प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स तो है। तो ऐसा fertilizer जिसमें 25% से कम मात्रा, 25% से कम मात्रा, 25% से लेस मात्रा में पाए जाएँगे आपके एनपीके प्राइमरी न्यूट्रिएंट, उसे कहोगे आप लो एनालाइजेस फर्टिलाइजर्स। एग्जाम्पल है आपका SSP and sodium nitrate. SSP है आपका सिंगल सुपर फास्फेट, इसमें एक प्राइमरी न्यूट्रिएंट है आपका, वो है आपका फास्फोरस, जिसको वो इसमें 60% पाया जा रहा है। फिर आपका सोडियम नाइट्रेट जिसमें 16% नाइट्रोजन पाई जा रही है। नेक्स्ट डिस्कस करेंगे हम guys high analysis fertilizer. Which fertilizer total content of primary nutrient is about 25%. ऐसे उर्वरक जो प्राइमरी न्यूट्रिएंट जिनमें 25% से अधिक मात्रा में पाए जाते हो, 25% से अधिक मात्रा में पाए जाते हो, हम उसे कहेंगे हाई एनालाइजेस फर्टिलाइजर्स। एग्जाम्पल है आपका यूरिया, जैसे कि यूरिया में आपका पाया जा रहा है 46% नाइट्रोजन, एनहाइड्रस अमोनिया जिसकी 82.2% नाइट्रोजन। देखो गाइस, मैंने अभी आपको बताया था एनहाइड्रस अमोनिया में हमारी नाइट्रोजन कहीं कहीं 81 और कहीं 82 और कहीं कहीं 83 तक लिखा होता है। देखो एज you know, अब यूजुअली आप देख रहे हो एनहाइड्रस अमोनिया की यहाँ जो नाइट्रोजन की मात्रा लिखी हुई है यहाँ 82 दी हुई है। अकॉर्डिंग टू आपके एग्जाम में, कंपटीशन एग्जाम में जैसे भी आए आप क्वेश्चन अकॉर्डिंग टू ऑप्शन के लगाओगे, ठीक है। तो 82% इसमें नाइट्रोजन है।
अमोनियम फास्फेट जिसमें 20% नाइट्रोजन और 20% फास्फोरस हो गया, तो ये दो टोटल मिला के कितना हो गया, 40%। तो इसे भी हम हाई एनालिसिस fertilizer कहेंगे। तो गाइस आज की क्लास में हमने जितने भी डिस्कस किया, जितने भी डिस्कस किया simple fertilizer, complex fertilizer, state fertilizer, complete fertilizer और एसिड इक्विवेलेंट fertilizer और बेसिक इक्वलिटी fertilizer, और क्या हमने एनालिसिस किया, लो फर्टिलाइजर्स और हाई एनालिसिस फर्टिलाइजर्स। इतने एग्जाम्पल हमने गाइस रिपीट कर लीजिए। कल हम इनके एमसीक्यू अपनी क्लास में इसी टाइम पर करेंगे। आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you आपने क्लास की। अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो ग्रुप डिस्कशन में ज़रूर बता देना। Thank you.